नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Govt Exams Prep में आपका स्वागत है। आज की तारीख है 21 दिसंबर 2020 और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं द हिंदू अखबार में आए हुए प्रमुख आलेखों और एडिटोरियल्स पर, जिसके तहत प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अभ्यास प्रश्नों को भी हम करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की हमारी पहली खबर एडिटोरियल पेज से ली गई है और इसका संबंध जीएस पेपर टू में हेल्थ से है। मुख्य रूप से यह जो खबर है, यह जो एडिटोरियल है, यह संबंधित है भारत में स्वास्थ्य क्षेत्र की स्थिति से और भारत में जो स्वास्थ्य क्षेत्र की स्थिति है उसको लेकर विशेष रूप से कोविड नाइन्टीन के काल में बहुत सारी जो चिंताएँ हैं, सीमाएँ हैं, उनको व्यक्त किया जाता रहा है। और इस पूरी पृष्ठभूमि में किस प्रकार से भारत में जो स्वास्थ्य क्षेत्र है उसमें किन सुधारों की आवश्यकता है, विशेष रूप से निजी क्षेत्र और सरकारी क्षेत्र दोनों की इसमें क्या भूमिका होनी चाहिए, आने वाले समय में सरकारों को इसके क्षेत्र में किन-किन सुधारों को किया जाना चाहिए, इसके कुछ सजेशंस इस आर्टिकल में दिए गए हैं जिसकी हम चर्चा करेंगे। तो संदर्भ मैंने आपको बताया कि वर्तमान में विशेष रूप से कोविड नाइन्टीन के काल में भारत में जो स्वास्थ्य क्षेत्र है वह काफ़ी चिंतनीय अवस्था में देखा गया है, जिसमें हम महामारी के समय में बहुत सारी जो कमियाँ हैं, सीमाएँ हैं, उनको देख रहे हैं। अब यह जो चिंता है इसके बहुत सारे कारक हैं, जैसे कि वर्तमान में जो भारत, भारत में स्वास्थ्य क्षेत्र की जो अवसंरचना है उसमें जो निजी क्षेत्र, प्राइवेट सेक्टर की जो भागीदारी है वह लगभग सत्तर प्रतिशत है। वहीं दूसरी ओर जो सार्वजनिक क्षेत्र है, जो सरकारी क्षेत्र है, उसकी उपस्थिति मात्र तीस प्रतिशत ही है। इसके विपरीत अगर हम देखें कि वहाँ के जो लोग हैं, भारत के जो लोग हैं, उनमें लगभग अस्सी प्रतिशत लोग ऐसे हैं और उससे अधिक ही ऐसे लोग विद्यमान हैं जिनके पास किसी प्रकार का स्वास्थ्य रक्षा कवर उपलब्ध नहीं है। इसके चलते जब वे बीमार पड़ते हैं तो उनके द्वारा जेब से किया, किया जाने वाला जो खर्च है, जिसे आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर या आउट ऑफ पॉकेट खर्च कहा जाता है, वह बासठ प्रतिशत तक देखा जाता है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि जब व्यक्ति खर्च करने जाएगा तो अगर उसके समक्ष किसी प्रकार की सामाजिक सुरक्षा के नेट की उपलब्धता नहीं होगी तो उसे स्वास्थ्य क्षेत्र में अपने को अपने जो उसकी आय है उससे उसको खर्च करना पड़ेगा। और इसके माध्यम से यह भारत में प्रवृत्ति देखी जाती है कि बड़ी मात्रा में जो लोग होते हैं वह गरीबी क्षेत्र में विद्यमान होने का एक बहुत बड़ा कारण यह है कि जब उनके परिवार में किसी व्यक्ति को कोई बड़ी बीमारी देखी जाती है तो उनके पास उससे संबंधित कोई सुरक्षा बीमा नहीं होता, जिसके चलते वह व्यापक गरीबी की स्थिति में देखे जाते हैं। और इसका एक बहुत बड़ा कारक यह भी है कि भारत में जो सरकारी क्षेत्र है उसके द्वारा भारत की जीडीपी का मात्र एक दशमलव एक प्रतिशत खर्च ही स्वास्थ्य क्षेत्र पर किया जाता है। इसके अलावा भारत ने भारत ने सरकारी क्षेत्र के माध्यम से जो स्वास्थ्य क्षेत्र में अवसंरचनाओं का विकास किया है, उसमें विविध प्रकार के स्वास्थ्य क्षेत्र विशेषज्ञ और कर्मियों की कमी है। विशेष रूप से इसमें हम नर्सों आदि की कमियों को पाते हैं और ये कुछ ऐसी कमियाँ हैं जिसके संदर्भ में हमें नीतिगत रूप से प्रयासों को किए जाने की आवश्यकता है। और वर्तमान का जो कोरोना वायरस का काल देखा जा रहा है, उसमें तो इस प्रकार के खतरे और भी बढ़ रहे हैं, जिसके तहत न केवल निजी क्षेत्र में हमें सुधार करना होगा, अपितु जो सार्वजनिक क्षेत्र है, जो सरकारी क्षेत्र है, सरकारी स्वास्थ्य क्षेत्र है, उसमें भी हमें सुधार करने के लिए कार्य करना होगा। वर्तमान में जो निजी क्षेत्र का वर्चस्व हम इस स्वास्थ्य क्षेत्र में देख रहे हैं, उसके चलते कई बार क्या होता है कि स्वास्थ्य क्षेत्र में हम एक प्रकार की असमानता को देखते हैं, जिसमें स्वास्थ्य सुविधाओं का जब बेहतर ढंग से लाभ उठाने की बात आती है तो उसका लाभ कई बार जो संपन्न वर्ग होता है, जो धनी वर्ग होता है, उसके द्वारा बेहतर ढंग से उठाया जाता है। इसके विपरीत पिचासी प्रतिशत से अधिक जनसंख्या स्वास्थ्य की ऊँची लागत को वहन कर पाने में सक्षम ही नहीं हो पाती है। इसके अलावा वर्तमान में हम यह भी देख रहे हैं कि स्वास्थ्य क्षेत्र में जो कॉरपोरेट क्षेत्र की भागीदारी है वह लगातार बढ़ी है, जिसने स्वास्थ्य क्षेत्र के निजीकरण को प्रवृत्त किया है। इसने भी स्वास्थ्य क्षेत्र में जो उपचार आदि की लागत होती है उसको बढ़ाने में काफ़ी बड़ा योगदान किया है। अब जो निजी क्षेत्र में जो धनी वर्ग होता है, जो संपर्क वर्ग होता है, उसके द्वारा इस स्वास्थ्य क्षेत्र की जो लागत है उसको उनके द्वारा कराए गए स्वास्थ्य बीमा आदि के माध्यम से उसको वसूल लिया जाता है। लेकिन जिन व्यक्तियों के पास इस प्रकार के स्वास्थ्य बीमे की सुविधा नहीं होती, वह जो हैं इस क्षेत्र में एक प्रकार के बहिष्करण के शिकार हो जाते हैं। वहीं दूसरी ओर हम इस पूरे स्वास्थ्य क्षेत्र में बीमा कंपनियों और निजी क्षेत्र के बीच एक प्रकार के गठजोड़ को पाते हैं, जिसके तहत जो निजी क्षेत्र होता है वह स्वास्थ्य के क्षेत्र में किए जाने वाले उपचार और विविध प्रकार के टेस्ट आदि की लागत को अधिक करके दिखाता है। इसका आगे चलकर यूँ तो बीमा द्वारा भुगतान प्राप्त हो जाता है, लेकिन यदि कोई व्यक्ति उस बीमा के दायरे से बाहर होगा तो उस व्यक्ति में हम एक प्रकार के शोषणकारी प्रवृत्ति को देख सकते हैं, जिसमें बीमा के दायरे में ना आने वाला व्यक्ति यदि निजी क्षेत्र में इलाज करवाने जाएगा तो उसका व्यापक शोषण हो सकता है। तो निजी क्षेत्र में यह जो शोषणकारी प्रवृत्तियाँ विद्यमान हैं उनको निवारित किए जाने की आवश्यकता है। इसके तहत भारत सरकार ने स्वास्थ्य बीमा के क्षेत्र में सबको स्वास्थ्य क्षेत्र के संदर्भ में सेवाएँ प्रदान करने के संदर्भ में आयुष्मान भारत योजना को प्रारंभ किया है, जिसके तहत भारत सरकार ने लगभग 12 करोड़ कार्ड धारकों के माध्यम से स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने का प्रयास किया है। हालाँकि 12 करोड़ कार्ड धारकों के लक्ष्य के बावजूद वर्तमान में यह देखा जा रहा है कि मात्र एक दशमलव दो सात करोड़, यानी आप कह सकते हैं एक करोड़ पच्चीस लाख लोगों को ही वास्तव में इसका लाभ प्राप्त हुआ है। इसमें भी निजी क्षेत्र जो प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल हैं उन्होंने जो है इसका लाभ उठाया है, जिसमें जब उनके द्वारा उनके द्वारा की जाने वाले उपचार की लागत को और बिलों को बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जाता है तो इससे उनकी लाभकारी प्रवृत्तियाँ ही बढ़ती हैं और जो आम आदमी होता है उसको अधिक लाभ प्राप्त नहीं होते हैं। इस प्रकार का जो गठजोड़ के जो उदाहरण हैं वह हम विकसित देशों में भी देखते हैं, जिसका सबसे बेहतर उदाहरण हम अमेरिका का ओबामा केयर व्यवस्था देख सकते हैं, जिसमें एक बहुत बड़ी शिकायत ये थी कि इसमें सरकार द्वारा जो ओबामा केयर के तहत कवर किए गए जो रोगी थे उनको सरकार द्वारा एक प्रकार का स्वास्थ्य बीमा दिया गया था, लेकिन जो प्राइवेट हॉस्पिटल जो इसके तहत आते थे उन्होंने उपचार की लागत को इतना अधिक बढ़ा चढ़ाकर, बिलों को इतना अधिक बढ़ा चढ़ाकर दिखाया कि इससे जो लाभ वास्तव में रोगियों को प्राप्त होना चाहिए था वह लाभ प्राप्त नहीं हुआ। अब ये जो कमियाँ दिखाई दे रही हैं इसके निवारण के लिए ही हमें कार्य करने की आवश्यकता है, जिसके लिए हमें कई सारे प्रयासों को करना होगा। अब कौन-कौन से प्रयास करने होंगे?
तो सबसे पहले तो जब हम बात करते हैं सोशल सिक्योरिटी की, सामाजिक सुरक्षा की, तो सामाजिक सुरक्षा के तहत हमें ये ध्यान रखना होगा कि इसमें जब बात की जाती है पेंशन की, जब बात की जाती है बीमा की, तो बीमा के तहत स्वास्थ्य सुरक्षा का बीमा भी सबसे ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि वर्तमान में लोगों को गरीब बनाए जाने के संदर्भ में इसका बहुत बड़ा योगदान हो गया है। इसके तहत कोशिशें की जानी चाहिए कि स्वास्थ्य क्षेत्र को वहनीय बनाए जाने के साथ इसको सर्वसुलभ भी बनाया जाए और इसके लिए प्रयासों को किए जाने की आवश्यकता है। इसके तहत वर्तमान में जो जीडीपी का एक दशमलव एक तीन प्रतिशत खर्च किया जा रहा है, उसको हमें बढ़ाना होगा। विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में जो प्राथमिक स्वास्थ्य क्षेत्र विद्यमान हैं, जो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स आदि विद्यमान हैं, उनको जो है हमें और अधिक बढ़ाना होगा। उनकी जो स्वास्थ्य सेवा उपचार की जो गुणवत्ता है उसमें जो है सुधार करना होगा और साथ ही साथ उनमें जो डॉक्टर्स और नर्सेस की जो उपलब्धता होती है उसको भी बढ़ाना होगा। इसके तहत हमें कोशिश करनी चाहिए कि कम से कम एक डॉक्टर के साथ कम से कम तीन नर्सों की विद्यमानता हो और इसके तहत ना केवल हमें जो वहनीयता की समस्या है उसको दूर करने के लिए काम करना होगा, साथ ही साथ जो हम स्वास्थ्य बीमा कवरेज को बढ़ाने की बात कर रहे हैं उसको भी जो है हमें सर्वसुलभ बनाना होगा, क्योंकि आंकड़े ये बताते हैं कि भारत में लगभग सात करोड़ लोग प्रतिवर्ष स्वास्थ्य बीमा कवरेज के ना होने के चलते महँगी स्वास्थ्य सेवाओं पर किए जाने वाले आउट ऑफ पॉकेट खर्च के चलते प्रतिवर्ष गरीबी की आने की स्थिति में आ जाते हैं। यानी स्वास्थ्य सेवा में खर्च किए जाने से पूर्व वह गरीब नहीं होते, लेकिन जो महँगी स्वास्थ्य सेवा है उसकी वहनीयता की समस्या के चलते प्रतिवर्ष लगभग सात करोड़ गैर गरीब लोग गरीबी की स्थिति में आ जाते हैं। इसके तहत हमें यह भी कोशिश करनी होगी कि हम ग्रामीण क्षेत्रों में डॉक्टरों की संख्या को बढ़ाएँ और इसके लिए वर्तमान में जो मेडिकल स्टाफ के साथ पैरामेडिकल स्टाफ जैसे कि नर्सेज आदि, उनको भी जो है हमें कौशल युक्त बनाने के लिए काम करना होगा, जिसके तहत पारंपरिक एमबीबीएस की डिग्री के साथ ही जो बीएससी नर्सिंग आदि कोर्स होते हैं उसमें भी जो है जो स्टाफ वगैरह तय किया जाता है, तैयार किया जाता है, उसको हमें बेहतर ढंग से तैयार करना होगा, बेहतर ढंग से उन्हें कौशल विकास करना होगा। इसके तहत डॉक्टरों की संख्या को बढ़ाने के तहत हमें इस बात को भी ध्यान में रखना होगा कि जहां पे जनसंख्या का घनत्व अधिक है, जैसे कि उत्तर प्रदेश, बिहार और दूसरे उत्तर भारतीय राज्य, वहाँ पे डॉक्टर्स और नर्सेस की संख्या को बढ़ाया जाना आवश्यक है।
इस प्रकार से हमें ये चीज़ ध्यान रखनी होगी कि कोरोना वायरस का जो काल रहा है वह स्वास्थ्य क्षेत्र के ऐसे संकट को हमारे सामने प्रस्तुत किया है जिससे हमें सीख लेने की ज़रूरत है, और यदि हम उससे सीख लेके आगे बढ़ें और उससे सीख लेकर हम कार्य करें तो यह जो है हमारे लिए सबसे बेहतर स्थिति होगी। तो ये सब चीज़ें हैं जो हमें इस आर्टिकल के तहत समझने की आवश्यकता है। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे एडिटोरियल की, जो पेज नंबर छः पर ही दिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर थ्री में अर्थव्यवस्था से है। मुख्य रूप से यह जो हमारा एडिटोरियल है इसको लिखा है सी रंगराजन के द्वारा, और यह जो सी रंगराजन हैं वह न केवल आरबीआई के गवर्नर रहे हैं अपितु कांग्रेस यूपीए सरकार के काल में कई समितियों के प्रमुख आदि भी रहे, जिसमें प्रधानमंत्री को सलाह देने वाली आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष के रूप में भी इनका कार्यकाल रहा था। यही कारण है कि इनके द्वारा जो अनुशंसाएं वगैरह, सलाह वगैरह दी गई है वह अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में काफ़ी महत्व रखती है। अब मुख्य रूप से यह जो आर्टिकल है वह इस बात पे केंद्रित है कि जो हमारा वित्त वर्ष 2020-21 का जो काल था उसमें 2020 का जो काल है, जो अप्रैल से दिसंबर तक का काल रहा, वह तो अब समाप्त होने की ओर है। हमारे समक्ष 2021 है और फिर उसके बाद हमारे पास 2022 और उसके आगे के वर्ष हैं। तो वर्तमान कोरोना वायरस पेंडेमिक के काल में अर्थव्यवस्था में जिस प्रकार से संकुचन देखा गया है, हमें ऐसे किन उपायों को अपनाना होगा कि आने वाले वर्षों में हम और बेहतर समृद्धि दर को प्राप्त कर सकें, इसके लिए इसमें कुछ सुझाव दिए गए हैं, तो उनको देख लेते हैं। संदर्भ मैंने आपको बताया कि 2020-21 का वित्तीय वर्ष का जो 2020 का जो काल है वो अब गुजर चुका है, 2021 जो है आने वाला है और आने वाले सालों में हम बेहतर समृद्धि और विकास को सुनिश्चित करने के लिए किन कार्यों को करें, इसको हमें अपनाए जाने की ज़रूरत है। अभी से ही हमें विचार करके इसके संदर्भ में कार्य करना प्रारंभ करना होगा, जिसके तहत हमें ये देखना होगा, हमें ध्यान रखना होगा कि कोरोना वायरस की पृष्ठभूमि में जो भारतीय अर्थव्यवस्था में 2020-21 की वित्त वर्ष की जो पहली और दूसरी तिमाही थी, यानी अप्रैल, मई और जून का काल और उसके बाद जुलाई, अगस्त और सितंबर का काल, यह जो छः महीने रहे यानी दो तिमाही, इसमें पहली तिमाही में तो हमने माइनस का तेईस दशमलव नौ प्रतिशत और दूसरी तिमाही में माइनस का सात दशमलव पाँच प्रतिशत का नकारात्मक समृद्धि दर को देखा। अब जो आने वाला जो समय है वह और बेहतर हो सके, इसको हमें करना होगा, जिसके तहत हमें बहुत सारे कार्यों को करे जाने की आवश्यकता है, जैसे कि आरबीआई द्वारा मौद्रिक नीति का निर्धारण, फरवरी में सरकार द्वारा बजट प्रस्तुतिकरण, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो वैश्विक निवेश है उसको हम भारत में लाने के लिए कार्य कर सकें। साथ ही साथ इसके तहत अभी हाल के वर्षों में जो हमने लगातार सकारात्मक समृद्धि हासिल की थी, वह आने वाले क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर के समय में किस प्रकार से एक प्रकार का आप कह सकते हैं गति पकड़ सके, उसको किस प्रकार से किया जाए, इसको भी सुनिश्चित करना होगा। जिसके तहत यदि हम जो 2020-21 की जो वित्त वर्ष रहा है उसके पहले छह महीनों के जीडीपी ग्रोथ के नंबर्स देखें तो हम ये देख रहे हैं कि इसमें लगभग सात दशमलव छः छः प्रतिशत का नकारात्मक समृद्धि दर देखा गया है। अगर नंबर्स में संख्या में हम इसको देखें तो जीडीपी में इसके माध्यम से लगभग ग्यारह लाख पंद्रह हजार आठ सौ उन्यासी करोड़ की नकारात्मक समृद्धि देखी गई है। अब कोशिश ये करनी होगी कि सबसे पहले तो जो हमारी जीडीपी को कमी आई है उसको जो है हम कंपनसेट करें, उसकी जो है हम क्षतिपूर्ति करें। और यदि आने वाला यह जो वित्तीय वर्ष जब पूरा होगा, यदि इस पूरे काल में हमारी जो नकारात्मक समृद्धि दर अगर मान लीजिए सात से आठ प्रतिशत के बीच रहती है, तो इसको कंपनसेट करने के लिए आवश्यक होगा कि जो अगला जो साल आएगा उसमें हम कम से कम आठ प्रतिशत ग्रोथ हासिल करें। इसी से होगा क्या कि सात से आठ प्रतिशत की जो हमने नकारात्मक समृद्धि दर हासिल की वो नेगेटिव इस पॉजिटिव आठ प्रतिशत की ग्रोथ से कट जाएगा और इस प्रकार से पिछले साल हुई जो हमारी क्षतिपूर्ति है उसकी हम भरपाई कर सकते हैं। यानी सबसे पहली कोशिश क्या होगी? सबसे पहली कोशिश तो ये होनी चाहिए कि इस वित्तीय वर्ष में जो हमारी नकारात्मक समृद्धि हुई है उसको हम कंपनसेट करने के लिए कार्य करें और इसके लिए आवश्यक है कि कम से कम आठ प्रतिशत की ग्रोथ का हमें लक्ष्य रखना होगा, जिसके तहत जो विविध प्रकार के जो आर्थिक विश्लेषक हैं, विविध प्रकार के जो विद्वान हैं, उनका ये मानना है कि अभी जब से हमने अनलॉक के फेस को अपनाया है, जब से लॉकडाउन के बाद जब हमने अनलॉक के पीरियड को अपनाया, उसके बाद से जो अक्टूबर के बाद के जो समय देखा गया है, अक्टूबर, नवंबर और हालिया दिसंबर, उसमें हमने ज़्यादा तो नहीं लेकिन कुछ हद तक हमने पॉजिटिव ग्रोथ देखी है, जिसके तहत हम जीएसटी के जो आकलन है, वस्तु और सेवा कर के जो राजस्व अनुमान है वो अपेक्षाकृत बेहतर हैं। इसके अलावा हमारी जो स्टील के क्षेत्र में या फिर कोयले आदि के कोर क्षेत्र से संबंधित जो ग्रोथ है वह भी काफ़ी बेहतर रही है पिछले की तुलना में। और इससे ये अनुमान लगाया जा रहा है कि क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर में हम बेहतर प्रदर्शन करेंगे। और पहले जो अंतर्राष्ट्रीय बहुत सारे संगठन जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आदि, वो।
जिस प्रकार से ये अनुमान लगा रहे थे कि भारत 2020-21 में 10.3 प्रतिशत की नकारात्मक समृद्धि दर हासिल करेगा, अब यह पॉजिटिव रूप से कहा जा सकता है कि इतना ज़्यादा जो गिरावट है वह नहीं होगी। हद से हद ये हो सकता है कि जो हमारी गिरावट है वह 6 से 60 प्रतिशत तक रहे, और अगर ऐसा रहता है और इसको हम प्राप्त करते हैं तो इस संकुचन को पाटने के लिए, जैसा कि मैंने बताया, आवश्यक है कि हम 2021 के वित्तीय वर्ष में 8 प्रतिशत से अधिक समृद्धि हासिल करें, तभी जो है हम आगे आने वाले समय में एक नया लक्ष्य लेकर सामने आ पाएंगे। ठीक है, अब इसके तहत हमें यह उपायों को भी ध्यान में रखना होगा कि हमें किन-किन नवीन उपायों और प्रयासों को करना चाहिए, जिसके तहत सरकारों द्वारा निश्चित रूप से अर्थव्यवस्था को मोमेंटम देने के लिए खर्च को बढ़ाए जाने की आवश्यकता है। हालांकि इसके तहत भी मूल रूप से सरकार द्वारा ऐसे खर्च किए जाने चाहिए जिनसे पूंजीगत सहायता प्राप्त हो, जिससे किसी संपदा का, परिसंपत्ति का निर्माण हो, अवसंरचना का विकास हो, जो आगे चलकर विकास को और सहायता दे। इसके तहत कोशिश हमें यह भी करनी होगी कि निजी क्षेत्र को हम निवेश करने के लिए आमंत्रित करें और विदेशी क्षेत्र से भी, यानी विदेशों से भी हम एफडीआई आदि प्राप्त कर सकें, इसके लिए भी हमें कार्य करना होगा। अगर राजकोषीय उपायों से अलग हम आरबीआई की बात करें तो आरबीआई द्वारा 2020 के काल में जो मॉनेटरी पॉलिसी अपनाई गई वह अकोमोडेटिव प्रकार की मॉनेटरी पॉलिसी थी। अकोमोडेटिव प्रकार की मॉनेटरी पॉलिसी के तहत क्या होता है, तो अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी के तहत मूल रूप से ब्याज दरों में कमी करके आसान मौद्रिक नीति को अपनाया जाता है। इसके तहत विभिन्न माध्यमों से बाजार में तरलता प्रदान करने के लिए कार्य किया जाता है और बैंकों में एनपीए आदि की समस्या को या बैंकों के असंतुलन आदि को दूर करने के लिए भी आरबीआई ने इस वर्ष में मोराटोरियम आदि का सहारा लिया, जिसके तहत कुछ निश्चित समय के लिए उन बैंकों से जो धन की निकासी की जाती थी उस पर बैंकों को सहारा देने के लिए कुछ समय के लिए रोक आदि लगा दी जाती है। अब इसके तहत आरबीआई ने कोशिश की कि हम बाजार में तरलता स्थापित कर सकें और इसके माध्यम से लगभग 12.5 प्रतिशत तक मौद्रिक आपूर्ति को हम अधिक कर पाने में, अतिरेक मौद्रिक आपूर्ति सुनिश्चित कर पाने में सफल हुए हैं। हालांकि इसके तहत हम ये भी देख रहे हैं कि जो मुद्रास्फीति है वह भी बढ़ रही है और आरबीआई ने इसके तहत जो 4 से 6 प्रतिशत का, का जो स्वीकार्य बैंड किया है उससे ऊपर हमारी मौद्रिक स्थिति जा रही है। तो 6 प्रतिशत से ऊपर जो है मुद्रास्फीति का रेट ना जाए।
इसको जो है सुनिश्चित करने के लिए हमें आसान मौद्रिक नीति में भी कुछ अन्य उपायों को सुनिश्चित करना होगा ताकि आरबीआई द्वारा मुद्रास्फीति को एक अधिक सीमा से ज़्यादा ना किया जा सके। और इसी बात को ध्यान में रख के हमें मौद्रिक नीति को भी संचालित किए जाने की आवश्यकता है। साथ ही साथ सरकारों द्वारा विशेष रूप से जो लोक प्रशासन, रक्षा और अन्य सेवाओं के संवर्ग में अधिक खर्च को किया जाना होगा, क्योंकि हाल के समय में इसमें कमी देखी जा रही है। जैसे कि 2020-21 की द्वितीय तिमाही में इसमें 12.2 प्रतिशत का संकुचन देखा गया। इसके तहत यह भी देखा जा रहा है कि जो राजकोषीय घाटा है यह 2020-21 के काल में 8 प्रतिशत तक बढ़ सकता है। वर्तमान कोरोना वायरस के काल में इसको अधिक नहीं माना जाएगा। इसके तहत सरकारें चूँकि खर्च बढ़ा ही रही हैं मंदी की स्थिति से निपटने के लिए, तो इसके तहत ज़्यादा चिंताएँ नहीं की जा रही। हालाँकि आने वाले समय में हम इसे कम कर सकें, इसको किए जाने की आवश्यकता है। अब यह जो खर्च किया जा रहा है, इसमें भी हमें ये ध्यान रखना होगा कि हम पूंजीगत आधार पर खर्च को बढ़ावा दें, जिसके तहत अवसंरचना का विकास किया जा सके, भारत में उद्यमिता को बढ़ावा दिया जा सके, इसके लिए हमें प्रयास किया जाना चाहिए। इसके तहत हाल के समय में जो अर्थव्यवस्था आदि के क्षेत्र में सरकारों द्वारा प्राइवेट इन्वेस्टमेंट या फिर उद्यमियों के द्वारा जो निवेश आदि किया जा रहा है, उसको जो है हम जो इसमें एक प्रकार की कमी देख रहे हैं, उसको भी जो है हमें बढ़ाने की ज़रूरत है, जिसके तहत भारत में निवेश दर जो गिरती हुई दिखाई दे रही है उसको बढ़ाया जाना आवश्यक है। क्यों? क्योंकि आंकड़े ये बता रहे हैं कि 2018-19 में यह जीडीपी का 32.2 प्रतिशत तक हुई, जबकि 2011-12 में यह लगभग उनतालीस प्रतिशत तक थी। अब इसके तहत सरकार ये कोशिश कर रही है कि हम जो कॉरपोरेट क्षेत्र में, औद्योगिक क्षेत्र में जो निगम कर आदि लगा रहे हैं, उसको हमने घटा के 30 से 25 प्रतिशत किया और कोशिश ये की कि इसके माध्यम से हम इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने के लिए कार्य करें, जो कि एक पॉजिटिव साइन को दिखाता है। हालाँकि इसके तहत हमें और भी कार्य करने की ज़रूरत है। सरकार द्वारा इसके संदर्भ में अवसंरचना को विकास देने के लिए, अवसंरचना को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय अवसंरचना pipeline, national infrastructure pipeline NIP की घोषणा की गई, जो कि एक सकारात्मक कदम है। और इसके तहत विदेशों से निवेश को बढ़ावा देने के लिए भारत के लोकतंत्र और सामाजिक समरसता में भी हमें विश्वास को सृजित करना होगा। इसके तहत कोशिश ये करनी चाहिए कि ना केवल हम ग्रोथ पर ध्यान दें, साथ ही साथ हम इस प्रकार के श्रम सुधारों को अपनाएँ कि उससे रोजगार सृजन हो सके, उसके तहत ऐसे श्रम सघन उद्योगों को बढ़ावा मिले जिससे बेरोजगारी दर को कम किया जा सके और श्रम सघन उद्योगों के माध्यम से हम समृद्धि के साथ, ग्रोथ के साथ डेवलपमेंट और व्यापक आधार पर हम रोजगार भी सृजित कर सकें। अब इसके तहत हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि भारत सरकार 2025 तक पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने के लक्ष्य को सामने रखी हुई है। वर्तमान में 2019 में यह आंकड़ा मात्र 2.7 ट्रिलियन डॉलर ही है। यदि हमें 2025 तक इस अत्यंत महत्वाकांक्षी जो लक्ष्य है उसकी प्राप्ति करनी है तो इसके लिए आगामी छः वर्षों में हमें रेगुलर बेसिस पे निरंतर आधार पर 9% समृद्धि दर को प्राप्त करना होगा। और इस समृद्धि दर में हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि इसकी जो सततता है वह तभी सुनिश्चित हो पाएगी जब समृद्धि के साथ रोजगार, नौकरियों का सृजन किया जाए और इसी के लिए जो है हमें समृद्धि दर के साथ सततता भी सुनिश्चित करनी होगी, तभी जो है भारतीय अर्थव्यवस्था एक सतत आधार पर आगे बढ़ेगी। तो ये कुछ ऐसे रिकमेंडेशन हैं जिसको आपको ध्यान रखना चाहिए इस आर्टिकल के संदर्भ में। अब हम बात कर लेते हैं एक और आर्टिकल की जो पेज नंबर छः से लिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर थ्री में अर्थव्यवस्था से है। मुख्य रूप से यह संबंधित है अभी हाल में ही कर्नाटक में एप्पल के फ़ोन बनाने वाली जो ताइवान की कंपनी है विस्ट्रॉन, उसकी फैक्ट्री में हुई तोड़फोड़ से, और यह किस प्रकार से भारत में श्रम सुधारों, श्रम असंतोष से संबंधित है, इसको हम देखने का प्रयास करते हैं। तो संदर्भ क्या है? संदर्भ यह है कि एप्पल ने जो हाल में जो उसको ताइवान कंपनी द्वारा विस्ट्रॉन नाम की कंपनी जो एप्पल के फ़ोन बनाती थी, उसके संदर्भ में एप्पल ने अब ये कार्य किया है कि उसके फैक्ट्री में जो कर्नाटक में तोड़फोड़ देखी गई, उसकी पृष्ठभूमि में विस्ट्रॉन के सभी नवीन ऑर्डर पर फिलहाल रोक लगा दी है और इसके संदर्भ में जांच को प्रारंभ कर दिया गया है। यह जो कोलार कर्नाटक में जो फैक्ट्री में हुई हिंसा हुई है, वह हाल में भारत में औद्योगिक अशांति के सबसे बड़े उदाहरणों में है, जिसके तहत श्रमिकों द्वारा वेतन को समय पे ना दिए जाने की मांग के आधार पर हिंसा की गई और विस्ट्रॉन द्वारा प्रारंभ में इसके संदर्भ में चार सौ सैंतीस करोड़ की क्षति की बात की गई। हालांकि बाद में दबावों के चलते अब विस्ट्रॉन ने इसे घटा के लगभग 50 करोड़ तक कर दिया है, लेकिन फिर भी जो श्रमिकों का संतोष जो है वह कम नहीं हुआ है। अब ये तो रही कंपनी की बात। दूसरी बात यह है कि भारत सरकार कोरोना वायरस के बाद के काल में लगातार ये कोशिश कर रही है कि भारत भी चीन के समान मैन्युफैक्चरिंग विनिर्माण क्षेत्र में एक बहुत बड़ा अंतर्राष्ट्रीय हब बन के उभरे, और इसके लिए भारत सरकार ने सैमसंग को, और दूसरे प्रकार की जो कंपनियाँ हैं, जैसे कि विस्ट्रॉन हो गई, जैसे कि फॉक्सकॉन हो गई, जो एप्पल आदि के फ़ोन का निर्माण आदि करती है, उनको जो है उन्होंने भारत में आमंत्रित किया है। सैमसंग ने इसके संदर्भ में नोएडा में फैक्ट्री लगाई है, वहीं दूसरी ओर विस्ट्रॉन ने कर्नाटक में फैक्ट्री लगाई है। लेकिन यदि इस तरीके की औद्योगिक अशांति बनी रहेगी तो ये भारत की जो निवेश प्रदान छवि है उसको धक्का पहुंचाएगा और साथ ही साथ चीन का एक विकल्प बनने में भी यह नकारात्मक रूप से हमें क्षति देगा। अब राज्य सरकार और भारत सरकार दोनों ये कोशिश कर रहे हैं कि इसका हम जो है एक शांतिपूर्ण समाधान निकाल सकें और इस घटना को जो है हमें ध्यान में रखते हुए बहुत सारी बातों को समझना होगा। जैसे कि भारत में जो मल्टीनेशनल कंपनीज आ रही हैं वह भारत में कानूनों को व्यवहार में लागू कर सकें, कानूनों का बेहतर ढंग से पालन कर सकें। विशेष रूप से जो कर्मियों का व्यवहार होता है, कंपनियों से संबंधित उच्च अधिकारियों का जो व्यवहार होता है वह एक सीमा के भीतर हो सके, नियंत्रित व्यवहार हो सके, इसको सुनिश्चित किए जाने की आवश्यकता है। इसके तहत जो कर्मी हैं उनको कंपनी की रेपुटेशन के अनुसार समय पर वेतन दिया जाए, इसको हमें सुनिश्चित करना होगा। और साथ ही साथ जो हाल में हमें जो श्रम सुधारों को जो हमने लागू किया है, उन श्रम सुधारों का कर्मियों को भी लाभ हो, इसको भी सुनिश्चित करना होगा। विशेष रूप से जो वैश्विक फर्म्स हैं, जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, वो समय-समय पर पर्यावरणीय, सामाजिक और कॉरपोरेट गवर्नेंस के संदर्भ में उच्च मानकों की स्थापना कर सकें, उसका जो है पालन कर सकें, इसको सुनिश्चित करना होगा। और विशेष रूप से कोशिश ये करनी चाहिए कि श्रम कानूनों से जहां एक और हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा दे रहे हैं, वो तो अच्छी बात है, लेकिन साथ ही साथ जो श्रमिक हैं उनके कल्याण के लिए बात हो, उनकी शिकायतों को भी समय से सुना जा सके, निवारित किया जा सके, इसके लिए भी काम करने की जरूरत है। इसके तहत जो ऐतिहासिक आधार पर जो त्रिपक्षीय आदि वार्ताएँ हुआ करती हैं, जिसमें एक ओर तो सरकार होती है, दूसरी ओर जो है उद्योगपति होते हैं और तीसरी ओर जो होते हैं वो होते हैं मजदूर, जो रिप्रेजेंट किए जाते हैं ट्रेड यूनियन के माध्यम से। इन तीनों के मध्य जो है समय-समय पर एक त्रिपक्षीय आधार पर वार्ता का आयोजन किया जाता रहना चाहिए, ताकि तीनों जो हैं वो मिल बैठ के जो है श्रमिक क्षेत्र के विकास के लिए कार्य कर सके। और इसके माध्यम से न केवल हम भारत में औद्योगिक क्षेत्र का एक बेहतर विकास सुनिश्चित कर पाएंगे, साथ ही साथ हम औद्योगिक विकास के साथ मजदूरों का कल्याण भी बेहतर ढंग से सुनिश्चित कर पाएंगे।
चलिए अब हम बात कर लेते हैं एक और आर्टिकल की जो पेज नंबर सात पे दिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर वन में सोसाइटी से है। मुख्य रूप से यह महिला हिंसा से संबंधित है, यानी महिला के खिलाफ किए जाने वाले अपराधों से संबंधित है और महिला अपराधों को रोके जाने के संदर्भ में अभी हाल में ही महाराष्ट्र द्वारा एक नवीन, आप कह सकते हैं, विधेयक प्रस्तावित किया गया है, जिसके तहत महिलाओं के विरुद्ध होने वाले अपराधों को रोके जाने के संदर्भ में सेक्सुअल वायलेंस, जो यौन अपराध होते हैं, उनके निवारण के संदर्भ में काफ़ी सारे नवीन प्रावधान किए गए हैं। हालाँकि यह जो नवीन प्रावधान है वह कई बिंदुओं के चलते आप कह सकते हैं आलोचना का कारण बने हुए हैं। तो ये किस कारण से बने हुए हैं, इसको थोड़ा समझे जाने की जरूरत है। तो संदर्भ क्या है? संदर्भ यह है कि महाराष्ट्र सरकार द्वारा महिलाओं की सुरक्षा के लिए एक नवीन कानून बनाया गया है। इसका नाम है महाराष्ट्र शक्ति आपराधिक कानून महाराष्ट्र संशोधन बिल 2020। इसके तहत विशेष प्रकार के न्यायालय और क्रियान्वयन मशीनरी भी बनाना प्रस्तावित किया गया है। हालाँकि जो विशेषज्ञ हैं, महिला मामलों के विशेषज्ञ और बहुत सारे महिला अधिकार संगठन, वो जो हैं इसकी कई आधारों पर आलोचना कर रहे हैं, जिसके तहत इसमें कानून द्वारा जो सजा को अधिकतम किए जाने का प्रावधान किया गया है उसकी भी आलोचना की जा रही है। साथ ही इसमें जो विविध प्रकार की अथॉरिटी बनाई जाने की बात, प्राधिकारवादी रणनीतियों को अपनाए जाने की बात या फिर अपराधों से संबंधित परिभाषाओं को व्यापक किए जाने की जो बात की गई है उसकी कई आधारों पर आलोचना की जा रही है। साथ ही साथ कई विशेषज्ञों का ये कहना है कि इस पूरी प्रक्रिया में जो कानून को बनाने की प्रक्रिया थी उसमें व्यापक परामर्श प्रक्रिया का का सामना, व्यापक व्यापक परामर्श प्रक्रिया को शामिल नहीं किया गया, उसका पालन नहीं किया गया और इसके तहत ना ही इस बात को करने पर बल दिया गया कि जो हमारे पास पहले से कानून विद्यमान है, जो पहले से जो आपराधिक प्रक्रिया की कमियाँ हैं, उनको हम कैसे दूर करें, उसको हम कैसे बेहतर करें, इसका भी कोई बल नहीं दिया गया है। इसके संदर्भ में विशेष रूप से जो विद्वान हैं उनका ये कहना है कि मात्र कानून को बनाया जाना ही कानून का बेहतर अनुपालन सुनिश्चित नहीं कर सकेगा, अपितु पहले से बनाए गए कानून को हम और बेहतर ढंग से लागू कर सकें, यह भी उतना ही महत्वपूर्ण है नए कानून को बनाए जाने के साथ ही। अब इसमें देख लेते हैं कौन-कौन सी प्रमुख सीमाएँ हैं। तो सबसे पहली तो सीमा अभी मैंने बात की कि पहले के जो कानून हैं, चाहे वो आईपीसी का प्रावधान हो, चाहे वो यौन शोषण को निवारण से संबंधित 2013 का अधिनियम हो, चाहे वो छोटे बच्चों को, बालिकाओं को यौन शोषण से बचाने का 2012 का अधिनियम हो, या फिर जुवेनाइल जस्टिस एक्ट हो, या फिर या फिर जो है निर्भया कांड के बाद बनाया गया क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट हो, उन सब के माध्यम से भारत में जो महिला हिंसा के विरुद्ध बनाए गए जो कानून हैं, उनको काफ़ी कठोर बनाया गया है। हालाँकि इसके बावजूद महिलाओं के विरुद्ध होने वाली जो हिंसा है, वो नहीं रुक पाई है। यानी केवल कानूनों की विद्यमानता ही हमें महिला हिंसा को रोक पाने में सफल होगी। हमें इस बात पे पुनर्विचार करने की ज़रूरत है कि केवल कानूनों को बना भर देने से इस पूरे हिंसा रूपी वातावरण पर नियंत्रण नहीं लग सकता। ज़रूरत इस बात की भी है कि हम इस पूरी प्रक्रिया को इतना बेहतर करें कि अपराध करने वाले व्यक्ति जो है, वह समयबद्ध रूप से पकड़ा जाए और उसको न्यायोचित तरीके से सजा मिल सके। तो कानूनों को बेहतर बनाने के लिए, प्रभावी बनाने के लिए, न्यायोचित बनाने के लिए काम करने की ज़रूरत है, जिसके तहत एक बेहतर जाँच प्रक्रिया व्यापक आधार पर हो सके, न्यायिक प्रक्रिया गतिशील आधार पर हो सके और इसके लिए चाहे पुलिस हो, चाहे वो न्यायिक प्रक्रिया हो, चाहे सबूतों को इकट्ठा करने की प्रक्रिया हो, फॉरेंसिक प्रक्रिया हो, इसमें हम एक बेहतर अवसंरचनात्मक प्रक्रिया, अवसंरचनात्मक ढांचा जो है हम स्थापित कर सकें, इसकी जो है इस कानून में कोई बात नहीं की गई है। जिसके तहत हम मूल रूप से केवल अवसंरचना सुधार पे बल ना दें, साथ ही साथ हम नए नए कानून बनाने लगें, सजा को और ज़्यादा कठोर करते रहें, इससे जो है महिला सुरक्षा का प्रश्न जो है वह पीछे रह जाता है और महिला सुरक्षा इससे नकारात्मक रूप से ही प्रभावित होती है। मुख्य रूप से कानून की सबसे बड़ी आलोचना जो की जा रही है उसमें यह कहा गया है कि यदि महिला द्वारा की गई जो शिकायत है वह अगर गलत पाई जाती है या फिर बाद में ये देखा जाता है कि गलत सूचना प्रदान किए जाने के आधार पर महिला पर ही कार्रवाई किए जाने का प्रावधान है। और 2013 के कार्यस्थल पर यौन शोषण से निवारण अधिनियम में भी इस तरीके के प्रावधान की विद्यमानता थी और इसके माध्यम से कई बार जो है यह देखा गया है कि वाजिब शिकायत होने के बावजूद महिलाओं पर काउंटर एफआईआर कर दी जाती है, जिसके चलते वो शिकायत करने को बहुत ज़्यादा उत्साहित नहीं होती। यही कारण है कि इसकी कई आधारों पर जो है आलोचना की जा रही है। इसको जो है एक प्रकार से पितृसत्तात्मकता की, पितृसत्तावादी मानसिकता का प्रतीक माना जा रहा है, जिसके तहत पारंपरिक रूप से या पुरुषों के दृष्टिकोण से माना जाता है कि महिलाएँ जो हैं विश्वास करने योग्य नहीं होती और उन्हें झूठ बोलने की आदत होती है। इसके तहत यह भी माना जाता है कि जो महिला अधिकार संबंधी जो कानून बनाए गए हैं, उनका दुरुपयोग अधिक हुआ है और इसके संदर्भ में जो प्रावधान अगर हम करेंगे कि झूठ बोलने वाली महिलाओं पर कार्रवाई तो इससे इसका दुरुपयोग नहीं होगा।
लेकिन इसका जो नकारात्मक पहलू है वो ये है कि अगर हम इस प्रकार की मानसिकता का शिकार होके कानूनों में इस प्रकार का प्रावधान करेंगे तो बंद अपराधों में जो होने वाले जो अपराध हैं, जैसे कि यौन हिंसा आदि, वो कभी भी जो है बाहर नहीं आ पाएंगे। और इसके संदर्भ में महिलाएं जो हैं जांच और दोषी ठहराए जाने की प्रक्रिया में जो प्रतिक्रियावादी एफआईआर किए जाने की जो संभावना बन जाती है पुरुषों आदि के द्वारा, उसके चलते महिलाएं संकोच का शिकार होंगी। शिकार महिला समस्या का सामना करने के चलते शिकायत को जो है दाखिल दायर किए जाने से जो है सकुचाएंगी और इससे जो है यदि बलात्कार जैसे घोर अपराधों में जो मामला दर्ज किए जाने में जो अभी हम बढ़ोतरी देख रहे हैं उसमें भविष्य में कमी आ सकती है। तो यह नहीं देखा जाएगा कि वास्तव न्याय हो, अपितु एक प्रकार से अपराध को छुपाने वाली प्रक्रिया अधिक होगी। इसके साथ में इसमें एक और प्रावधान यह भी है कि इसमें बलात्कार, एसिड अटैक की शिकार बच्चों से बलात्कार किए जाने के संदर्भ में मृत्युदंड का प्रावधान किया गया है। इसके संदर्भ में जो हीनस क्राइम होते हैं, घृणित अपराध होते हैं, उनकी स्थिति में भी मृत्युदंड का प्रावधान किया गया है। लेकिन यह जो हीनस क्राइम है उसको जो है पूरी तरीके से परिभाषित नहीं किया गया है। तो घृणित अपराध क्या होते हैं, इनका निर्धारण चूंकि परिस्थिति के अनुसार किए जाने की बात की गई है, इससे कई बार जो है न्यायालय अपनी मर्जी से इनकी व्याख्या कर सकता है और इससे सब्जेक्टिविटी आ सकती है जो कई बार गलत रूप में भी देखी जा सकती है। साथ ही साथ हम स्वयं मृत्युदंड को लेकर ही एक व्यापक बहस देख रहे हैं, जिसमें ये माना जा रहा है कि मृत्युदंड इतने समय से बना हुआ है, बावजूद इसके कानूनी किताबों में इसके रहने के बावजूद अपराध नहीं रुके। विशेषज्ञों का कहना है कि अगर हम बलात्कार के शिकार महिलाओं को जो है के अपराध के संदर्भ में यदि हम उसके सजा के रूप में मृत्युदंड को बनाएंगे तो जो महिला बलात्कार की शिकार होती हैं उनकी, उनके द्वारा जिनके जो उनका शिकार करते हैं, जो उनका जो है उनके खिलाफ अपराध करते हैं, उनकी जो है वो हत्या करने के लिए प्रवृत्त हो सकते हैं। यानी विशेषज्ञों का कहना है कि यदि बलात्कार के लिए मृत्युदंड दिया जाने लगेगा तो इसके माध्यम से बलात्कार की शिकार महिलाओं की हत्या किए जाने की आशंकाएं बढ़ेंगी, क्योंकि दोनों के लिए ही अधिकतम सजा मृत्युदंड होगी। यानी आप रेप करें तब मृत्युदंड, आप हत्या कर दें तो मृत्युदंड। तो ज़्यादातर लोग जो उनकी विक्टिम होगी, जो उनकी शिकार होगी, उसकी हत्या करना जो है वह सबूत मिटाने के लिए इसको प्राथमिकता दे सकते हैं।
वहीं दूसरी ओर यह भी देखा जाता है कि जो अधिकांश जो यौन शोषण, बलात्कार आदि के मामले देखे जाते हैं, वह अधिकांशतः किसी न किसी परिचित व्यक्ति द्वारा किए जाते हैं और यदि इस प्रकार के मृत्युदंड का प्रावधान किया जाएगा तो महिला पर परिवारजनों का दबाव पड़ सकता है और महिला दबाव पड़ने की स्थिति में शिकायत ना किए जाने के लिए प्रवृत्त हो सकती हैं। और इससे जो बलात्कार की जो घटनाएँ जो वर्तमान में रिपोर्ट की जा रही हैं, उनमें जो है नकारात्मक रूप से कमी आ सकती है। और इससे होगा क्या कि जो मामले वर्तमान में न्यायालय तक पहुँच पा रहे हैं, वो न्यायालय तक नहीं पहुँच पाएँगे। इसके तहत जो अगला प्रावधान है उसकी आलोचना की जा रही है इस आधार पर कि प्रस्तावित बिल के माध्यम से जो जाँच कार्य को पूरा करने, ट्रायल की प्रक्रिया को पूरा करने और अपील किए जाने के संदर्भ में जो समय सीमा निर्धारित की गई है वह काफ़ी कम है। जैसे कि जाँच कार्य पंद्रह दिन में पूरा हो, ट्रायल तीस दिन में पूरा हो और जो अपील है वो पैंतालीस दिन में पूरी हो। लेकिन यह जो समय है वह बेहद कम है। अनेक विशेषज्ञ इसे पर्याप्त नहीं बताते और उनका कहना है कि यदि इस प्रकार की सीमा को हम एकदम निश्चित रूप में फॉलो करेंगे तो इससे संपूर्ण जाँच प्रक्रिया जो है, संपूर्ण कानूनी प्रक्रिया जो है वो विशेषज्ञ रूप में, न्यायोचित रूप में तैयार नहीं की पाएगी। ठीक है, इससे जो सबूतों को इकट्ठा किया जाता है, उचित या कानून की प्रक्रिया का पालन करते हुए लोगों को जो अपराधी ठहराए जाने की जो प्रक्रिया है उस पर नकारात्मक प्रभाव हो सकता है। और इस प्रकार के जो निश्चित समय सीमा का जो प्रावधान है वो दूसरे एक्ट में भी है, जैसे कि 2012 का प्रिवेंशन ऑफ, ठीक है, पॉक्सो वाला act, prevention of children from sexual offences act 2012, जिसमें छोटे 18 वर्ष से कम बच्चों को, 18 वर्ष से कम आयु के बच्चों को यौन शोषण से बचाने का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा J J act, juvenile justice act, उसमें भी इस प्रकार का प्रावधान किया गया है। हालाँकि बहुत कम ऐसा देखने को मिलता है कि हमने जो सजा के निर्धारण के लिए जो समय अवधि निर्धारित की उसका वास्तविक रूप से पालन हो। अनेक बार इसका पालन नहीं होता, जिसका एक बहुत बड़ा रीजन ये है कि जो न्यायालय और पुलिस जिनके पास इसको पूरा किए जाने की जो जिम्मेदारी होती है, उनके पास इतनी अधिक अवसंरचना नहीं होती कि वह समय रूप में या समयबद्ध रूप में इसको पूरा कर सकें। साथ ही साथ जो बिल है उसमें इस बात को भी स्पष्ट नहीं किया गया है कि जो हमने समय सीमा निर्धारित की, यदि वो समय सीमा पूरी नहीं हुई तो इसके लिए क्या सजा निर्धारित की जाएगी। वर्तमान में हम ये देखते हैं कि बहुत सारे कोर्ट्स में बहुत सारे मामले एक साथ चलते रहते हैं। पुलिस भी जो है कई मामलों में एक साथ एंगेज रहती है, जिसके लिए वह अलग-अलग न्यायालयों में अपने को पक्षकार के रूप में प्रस्तुत करती रहती है।
अब इससे चूँकि पहले से ही पुलिस और न्यायपालिका पर इस प्रकार के मामलों का बोझ है, तो किस प्रकार से वह समयबद्ध आधार पर निष्पक्ष रूप से जांच प्रक्रिया को पूरा कर सकेगी, यह भी एक बेहद मुश्किल कार्य है जिसको पूरा किया जाना काफी मुश्किल होगा। इसके अलावा जो ये प्रस्तावित बिल है उसमें अनेक प्रकार के नए अपराधों के संदर्भ में सजा का प्रावधान किया गया है, लेकिन विशेषज्ञों का कहना है कि जिन अपराधों के लिए सजा का प्रावधान किया गया है उसमें बहुत सारे प्रावधान तो पहले से विद्यमान कानूनों में ही शामिल है। यानी एक प्रकार से आप कह सकते हैं इसमें डुप्लिसिटी हुई है, दोहराव की प्रवृत्ति देखी जा रही है। जैसे कि बिल के माध्यम से एक नया सेक्शन जोड़ा गया है तीन सौ चौवन ई, जिसके तहत किसी भी प्रकार के संचार माध्यम से महिला का शोषण अगर किया जाएगा तो कार्रवाई की जाएगी। हालांकि इस प्रकार का जो प्रावधान है वो आईपीसी में पहले से है, आईटी एक्ट में भी पहले से विद्यमान है, जिसके तहत सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों से महिला का शोषण किए जाने की स्थिति में आपके खिलाफ कार्रवाई किए जाने का प्रावधान है। साथ ही साथ यदि कोई लोक सेवक महिला को न्याय दिए जाने के संदर्भ में अपने कर्तव्य को सही से नहीं निभाता है तो उसे दंडित किया जाएगा। हालांकि आईपीसी में पहले से ही इस संदर्भ में प्रावधान है। यही कारण है कि इस बिल में बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसका महिला संगठन जो है आलोचना कर रहे हैं। महाराष्ट्र सरकार ने अभी हाल में ही दबाव में आकर इस बिल को संयुक्त संसद, आप कह सकते हैं संयुक्त विधानसभा वाली समिति, ज्वाइंट सेलेक्ट समिति को सौंपा है, जो एक स्वागत योग्य कदम है। हालांकि महिलाओं के हित में बेहतर होगा कि इस बिल को व्यापक परामर्श प्रक्रिया के माध्यम से इसके कमियों को दूर किया जाए, सीमाओं को दूर किया जाए। इसमें सभी हितधारकों को, यानी जो जो इस बिल से प्रभावित हो रहे हैं उनसे वार्ता की जाए, उनको भी शामिल किया जाए, विशेषज्ञों की सहायता ली जाए और इसके माध्यम से हम ना केवल जो विद्यमान हमारी आपराधिक प्रक्रिया है, कानून है, उनको ना केवल हम बेहतर बना सकें, बेहतर रूप से कार्यान्वित कर सकें, और यदि उसके बाद भी हमें कोई नवीन कानून बनाने की आवश्यकता हो तो उसे भी हम प्रस्तावित करें। यानी सभी को साथ लेकर जो है अगर हम कानून बनाने की ओर आगे बढ़ेंगे तो इसके ज़्यादा बेहतर परिणाम हम देखेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं एक और आर्टिकल की जो पेज नंबर 10 पर दिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर 3 में आंतरिक सुरक्षा से है। संदर्भ क्या है? तो संदर्भ यह है कि भारत अब हाल के वर्षों में अपनी तटीय सुरक्षा, कोस्टल सिक्योरिटी को बढ़ावा दे रहा है और इसके लिए भारत ने तटीय रडार नेटवर्कों की स्थापना की है, यानी अनेक देशों में रडार के नेटवर्क की स्थापना की है ताकि जो उच्च सागर हाई सीज होते हैं वहाँ पे जो पायरेसी आदि के खतरे हैं उनसे हम निपट सकें और इसके लिए रियल टाइम आधार पर मॉनिटरिंग संभव हो सके।
इसके तहत हिंद महासागर क्षेत्र में जो विद्यमान देश हैं उनके क्षमता निर्माण के लिए भारत सरकार ने कार्य करना प्रारंभ किया है, जिसके तहत अलग-अलग देशों में उनके तटीय क्षेत्रों में रडार स्टेशनों की स्थापना की है, जिसको मालदीव में, म्यांमार और बांग्लादेश में किया जाना प्रस्तावित है। यह जो तटीय रडार नेटवर्क है यह भारत द्वारा सेशेल्स, श्रीलंका, मॉरिशस में पहले से ही लागू है और यदि हम इसको मालदीव, म्यांमार, बांग्लादेश आदि में भी इस्तेमाल करेंगे, इसको लागू करेंगे, तो इससे देश की सुरक्षा जो है वो और बेहतर संभव हो सकेगी। इसके संदर्भ में भारतीय नौसेना का जो एक संगठन है, एक आप कह सकते हैं संस्थान है, जिसका नाम है आई मैक, सूचना प्रबंधन और विश्लेषण केंद्र, information management and analysis centre, Gurugram में जो अवस्थित है, वह जो है कार्य कर रहा है। विशेष रूप से जो आई मैक है इसकी स्थापना 26/11, जो 26/11 के मुंबई आतंकी हमले हुए थे उसके बाद की गई थी, ताकि सभी क्षेत्रों से डेटा इकट्ठा किया जा सके और जो उच्च सागरीय क्षेत्रों से जो आतंकवाद के खतरे हैं, पायरेसी के खतरे हैं, उनसे जो है हम निपट सकें। इसके तहत नौसेना जो है विविध प्रकार की सरकारों के साथ सहयोग करके कार्य कर रहा है, जिसके तहत हमने अलग-अलग देशों की सरकार के साथ सी लेवल ऑफ कम्युनिकेशन या फिर समुद्र में जो आवागमन की स्वतंत्रता है उसको बहाल करने के लिए, जहाज़ों की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए, जहाज़ों के संदर्भ में जो हमारी आप कह सकते हैं कॉपरेशन, सहयोग को, समन्वय को बढ़ावा देने के लिए हमने शिपिंग एग्रीमेंट को किया है। इसके तहत 36 देशों से इसके संदर्भ में बातचीत चल रही है, जिसमें तीन जो हैं बहुपक्षीय हैं, कई देश मिलकर कर रहे हैं। इसके तहत भारत वर्तमान में 22 से ज़्यादा देशों द्वारा इसके संदर्भ में बातचीत कर रहा है। भारतीय नौसेना अलग-अलग देशों से प्राप्त होने वाली जो सूचना है उसको फ्यूज करके, उसको एकीकृत करके यानी जोड़ के एक निश्चित पैटर्न पे पहुंच सके, इसके लिए भी हमने सूचना केंद्रों की स्थापना की है, जिसके तहत नौसेना का information fusion for the Indian Ocean region काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है, और इसके तहत ना केवल नौसेना काम कर रही है, अपितु जो दूसरे देश हैं वह भी जो है सहयोग लिए जाने पर, उनसे भी सहयोग लिए जाने पर पर्याप्त बल दिया जा रहा है। जैसे कि हमने जापान और अमेरिका में इसके संदर्भ में अपने अधिकारियों की नियुक्ति की है, ताकि समुद्री सुरक्षा क्षेत्र में हम सूचनाओं का आदान प्रदान कर सकें। इसके तहत हमने इसके छियालीस से अधिक स्टेशनों की स्थापना की है और इसके दूसरे चरण में हम अड़तीस स्टेशनों की स्थापना करेंगे और साथ ही साथ इसमें कोशिश ये की जा रही है कि हम नौसेना के साथ ही कोस्ट गार्ड की भी इसमें सहायता लें। तो भारत में तटीय सुरक्षा विशेष रूप से मुंबई आतंकी हमलों के बाद जिस प्रकार से महत्वपूर्ण हुई है, उस पूरे परिदृश्य में यह आर्टिकल काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ प्रीलिम्स प्रैक्टिस क्वेश्चन की।
गुरु तेग बहादुर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है? गुरु तेग बहादुर वह सिख धर्म के दस गुरुओं में छठे थे। चांदनी चौक में गुरुद्वारा शीशगंज साहिब उनके मृत्यु स्थान के रूप में जाना जाता है। विकल्प देख लेते हैं, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों की उपरोक्त में से कोई नहीं। तो गुरु तेग बहादुर के संदर्भ में अगर हम बात करें पहला तो पहला तो गलत होगा क्योंकि वो सिख धर्म के दस गुरु में छठे नहीं थे, अपितु नवे गुरु के रूप में उनकी गणना की जाती है। और दूसरा कथन सही है जिसमें चांदनी चौक में गुरुद्वारा शीशगंज साहिब उनके मृत्यु स्थान के रूप में जाना जाता है क्योंकि औरंगजेब द्वारा जो है उनको मृत्युदंड दे दिया गया था। तो बी इसका उत्तर हो जाएगा केवल दो। तो यह जो है इसलिए महत्वपूर्ण हो गया है क्योंकि अभी हाल में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुद्वारा रकाबगंज साहिब गए क्योंकि गुरु तेग बहादुर जी का चार सौवां प्रकाश पर्व था। ठीक है, चलिए अब एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। किस नदी को बड़े पैमाने पर बाढ़ के कारण उड़ीसा का दुख कहा जाता था? महानदी, ब्राह्मणी, सुवर्णरेखा, वंशधारा। तो इसमें उत्तर हो जाएगा हमारा ए, महानदी। ए हमारा आंसर हो जाएगा। अब इसके संदर्भ में खबर यह है कि एनजीटी राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण द्वारा महानदी के जो बाढ़ के क्षेत्र हैं उनकी सुरक्षा के लिए एक पैनल की बात की जा रही है। कैनल जो है बनाने की बात कही गई है ताकि जो उड़ीसा की सबसे बड़ी नदी महानदी है उसकी रक्षा की जा सके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा पहले निचले सदन को भंग किया जा सकता है। इसे तब भी भंग किया जा सकता है यदि राष्ट्रपति को लगता है कि किसी सरकार के इस्तीफे या पतन के बाद कोई व्यवहार्य सरकार नहीं बनाई जा सकती है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा से कथन सही है, हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों के उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसके संदर्भ में पहला और दूसरा दोनों कथन सही हैं तो उत्तर हो जाएगा हमारा सी, एक और दो दोनों। इसके संदर्भ में आज पेज नंबर सात पे एक आर्टिकल आया है जिसमें यह आप कह सकते हैं लोकसभा के जो विघटन किए जाने का जो प्रश्न है उसके संदर्भ में कुछ बातें कही गई हैं। चलिए अब एक लास्ट ईयर का क्वेश्चन देख लेते हैं। यह फसल प्रकृति में उपोष्ण कटिबंधीय है। एक कठोर पाला इसके लिए हानिकारक है। इसके विकास के लिए कम से कम 210 पाला मुक्त दिन और 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। नमी बनाए रखने में सक्षम एक हल्की सुअपवाहित मिट्टी इस फसल की खेती के लिए आदर्श रूप से अनुकूल है। निम्नलिखित में से कौन सी एक फसल है? कपास, जूट, गन्ना, चाय। तो इसका उत्तर है हमारा कपास।
ए जो है इसका आंसर है, जिसकी खेती मुख्य रूप से महाराष्ट्र में की जाती है। इसके अलावा जो काली मिट्टी का जो क्षेत्र है वह इसके लिए आदर्श माना जाता है। काली मिट्टी इसके लिए सबसे बेहतर मानी जाती है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? ए कपास आंसर होगा। चलिए अब कुछ मेंस प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, कोविड 19 की पृष्ठभूमि में आने वाले वर्षों में बेहतर और तीव्र समृद्धि हेतु आवश्यक है कि न केवल समृद्धि को द्रुत रखा जाए अपितु रोजगार और अवसंरचनात्मक विकास के लिए भी प्रयास किया जाए। चर्चा करें। 250 शब्द 15 अंक। दूसरा क्वेश्चन है, भारत के स्वास्थ्य देखभाल की गिरावट को रोकने के लिए नीति निर्माताओं को सार्वजनिक देखभाल के तहत खाली स्थान को पुनः प्राप्त करने के लिए उठाए जाने वाले कदमों पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है। चर्चा करें। 250 शब्द 15 अंक। तो हमारी आज की परिचर्चा के आधार पर आप इन दोनों क्वेश्चंस को लिखने का प्रयास कर सकते हैं। तो BYJU'S Govt Exams Prep के इस वीडियो के तहत हमारा ये प्रयास है कि हम द हिंदू को सभी महत्वपूर्ण एडिटोरियल्स और जो खबरें हैं उनकी चर्चा आपके साथ करें। होपफुली आपको हमारा ये इनिशिएटिव पसंद आ रहा होगा। यदि आपको हमारा इनिशिएटिव पसंद आ रहा है तो अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आज के BYJU'S Govt Exams Prep के द हिंदू विश्लेषण के इस अंक के तहत फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।